जय श्री कृष्णा, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। भगवान विष्णु की साधना आराधना के लिए समर्पित एकादशी का सनातन परंपरा में विशेष महत्व है। इस पावन तिथि पर किए जाने वाला व्रत जीवन में सभी प्रकार की सफलता दिलाता है। प्रत्येक मास में पड़ने वाली इस एकादशी को अलग अलग नाम से पुकारते हैं। इस मास अर्थात वैशाख मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को वरुथिनी एकादशी कहते हैं। मान्यता है कि जो फल ब्राह्मणों को सोना दान करने, करोड़ों वर्ष तक तपस्या करने और कन्यादान से मिलता है, वह मात्र वरुथिनी एकादशी व्रत की पूजा से मिल जाता है। इसे समस्त पापों का हरण करने वाली तिथि भी कहा जाता है। इस दिन व्रत धारण करने से व्यक्ति को मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है, वह जीवन के हर क्षेत्र में विजय प्राप्त होती है। पुराणों में वरुथिनी एकादशी को अत्यंत पुण्यदायिनी और सौभाग्य प्रदायिनी कहा गया है। मान्यता है कि इस व्रत को करते हुए जो व्यक्ति भगवान मधुसूदन की पूजा करता है, उसके सारे पाप और ताप दूर हो जाता है। व्रत के पुण्य से उस व्यक्ति को स्वर्ग अथवा अन्य उत्तम लोक में स्थान प्राप्त होता है। इस दिन भगवान के वराह अवतार स्वरूप की पूजा की जाती है। वरुथिनी एकादशी व्रत की कथा। प्राचीन काल में नर्मदा नदी के तट पर मानधाता नाम के राजा राज किया करते थे। राजा बड़े ही उदार धार्मिक विचारों वाले थे। एक बार जब राजा जंगल में तपस्या में लीन थे, तभी एक जंगली भालू आया और राजा का पैर चबाने लगा। राजा इससे घबराया नहीं और अपनी तपस्या में लीन रहा। कुछ देर बाद पैर चबाते चबाते भालू राजा को घसीटकर पास के जंगल में ले गया। अब राजा घबराए, लेकिन तपस्या और धर्म के कारण क्रोध और हिंसा न करके राजा भगवान विष्णु से प्रार्थना करने लगे। राजा की पुकार सुनकर भक्तवत्सल भगवान श्री विष्णु प्रकट हुए और उन्होंने चक्र से भालू को मार डाला। राजा का पैर भालू खा चुका था। इससे राजा बहुत ही शोकाकुल हुए। उसे दुखी देखकर भगवान विष्णु बोले, हे वत्स, शोक मत करो। तुम तुम मथुरा जाओ और वरुथिनी एकादशी का व्रत रखकर मेरी वराह अवतार की मूर्ति की पूजा करो। उसके प्रभाव से पुनः सुदृढ़ अंगों वाले हो जाओगे। इस भालू ने तो तुम्हें जो काटा है, यह तुम्हारे पूर्व जन्म का अपराध था। भगवान की आज्ञा मानकर राजा ने मथुरा जाकर श्रद्धापूर्वक यह व्रत किया और इसके प्रभाव से वह सुंदर और संपूर्ण अंगों वाला हो गया। अब जानते हैं इसके महत्व के बारे में। जिस तरह राजा यह व्रत करके अपने कष्टों से मुक्ति पाई, वैसे ही सभी प्राणियों के लिए यह व्रत मोक्षदायी माना गया है। शास्त्रों में वरुथिनी एकादशी के व्रत को एक हजार गौदान से मिलने वाले फल के बराबर माना गया है। इस व्रत को करने से महिलाओं को सौभाग्य की प्राप्ति होती है। वरुथिनी एकादशी के व्रत से अन्नदान तथा कन्यादान दोनों के समान फलों की प्राप्ति होती है। गंगा स्नान करने से जिस प्रकार पुण्य की प्राप्ति होती है, उससे भी अधिक पुण्य इस व्रत को करने से मिलता है।
वरुथिनी एकादशी के व्रत को करने से मनुष्य इस लोक में तो सुख भोगता ही है, साथ ही साथ परलोक में भी उसे स्वर्ग प्राप्त होता है। शास्त्रों में कहा गया है कि इस व्रत को करने से मनुष्य के दुख और कष्ट दूर हो जाते हैं, सुख मिलता है। सूर्य ग्रहण के समय दान करने से जो फल मिलता है वही फल इस व्रत को करने से प्राप्त होता है। इस व्रत को करने से व्यक्ति को हाथी के दान और भूमि के दान करने से अधिक शुभ फलों की प्राप्ति होती है। यदि आपको मेरा यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ उसे लाइक करें, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जय श्री कृष्णा।